हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि khargosh की उम्र कितनी होती है। मेरे पास कई कमेंट्स आए थे तो मैंने सोचा चलो एक सेपरेट वीडियो बनाकर आप लोगों को इसकी जानकारी दी जाए। बस आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें और ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर किया करें, जिससे कि ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस आप लोगों को मिलती रहें। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो में आगे और जान लेते हैं कि khargosh की उम्र कितनी होती है। तो दोस्तों, वैसे तो किसी की मौत और ज़िंदगी का पता नहीं कि किसकी कितनी ज़िंदगी है और किसकी मौत कब आ जाए, फिर चाहे वो जानवर हो या इंसान। लेकिन दोस्तों, फिर भी कुछ सावधानियां होती हैं जिससे कि हम खुद को या फिर अपने पालतू जानवर को सेफ रख सकते हैं, बीमारियों से बचा सकते हैं, जिससे कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लंबी उम्र जिए और हमारे साथ रहे। तो बात करें कि khargosh की उम्र कितनी होती है, तो अगर हम अपने khargosh की देखभाल अच्छे से करते हैं, उसकी डाइट अच्छे से मेंटेन करते हैं, उसे हेल्दी फूड देते हैं, तो khargosh आराम से 8-10 साल तक जी सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया में एक khargosh जो है वो 18 साल तक जीवित रहा था और ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। तो कहने का साफ मतलब है दोस्तों कि अगर हम अपने प्यारे से khargosh की अच्छे से देखभाल करें, उसे हेल्दी डाइट दें, तो हमारा प्यारा सा khargosh हमारे साथ लंबे समय तक रह सकता है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपका khargosh आपके साथ लंबे समय तक रहे तो उसकी अच्छे से देखभाल करें, उसे हेल्दी डाइट दें। हेल्दी डाइट में आप अपने khargosh को ज़्यादा से ज़्यादा घास खिलाएं, फल सब्जियां भी खिलाएं बट लिटिल अमाउंट में, पानी ज़रूर पिलाएं। अपने khargosh की साफ़ सफाई का ध्यान रखें। जब भी आपका khargosh बीमार हो तो टाइम वेस्ट ना करें, उसे फ़ौरन किसी वेट डॉक्टर के पास लेकर जाएं। तला भुना मसालेदार पका हुआ खाना, कोई भी जंक फूड अपने khargosh को ना खिलाएं, ये khargosh के लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं होता है। कुछ सब्जियां भी दोस्तों ऐसी होती हैं जो आपके khargosh की जान ले सकती हैं, जैसे कच्चा लहसुन, कच्चा प्याज, आलू, फूल गोभी, ये इस तरह की सब्जियां हैं जो आपका अगर khargosh खा लेता है तो उसकी मौत भी हो सकती है। तो इन सब्जियों से अपने khargosh को बचा कर रखें। तो दोस्तों, ये छोटी सी जानकारी थी, आई होप आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों अगली किसी नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।